Prabha और संजय पिछले तीस वर्षों से सुखी विवाहित जीवन बिता रहे हैं। वे अपने पुत्र जय के प्राउड पेरेंट्स हैं। उन्होंने उसे नया जीवन पाने के लिए Australia भेजने में कड़ी मेहनत की। उनकी मेहनत सफल हुई। जय ने अच्छी तरह पढ़ाई की और एक अच्छी सी नौकरी ढूंढ ली और एक सुंदर पत्नी लक्ष्मी प्राप्त की। जय ने अपने माता पिता को सुझाव दिया कि वे Australia के लिए माइग्रेट करें, यहाँ जीवन अच्छा है। वे अपने सारे रिसोर्सेज जमा करके एक मकान खरीद कर एक साथ रह सकते हैं। अपने बेटे के साथ नया जीवन बिताने की एक्सपेक्टेशंस से एक्साइट हो संजय और Prabha ने सब कुछ बेच दिया। उनके लिए Australia आना एक सपने के सच होना जैसा था, परंतु जल्दी ही दैनिक जीवन की वास्तविकता का असर होने लगा। Prabha और संजय परिवार की एक्सपेक्टेशंस का दबाव महसूस करने लगे। Prabha और संजय से आशा की जाती थी कि वे सभी भोजन तैयार करेंगे और घर को साफ सुथरा और ठीक ठाक रखेंगे। उन्हें लगा कि उनका सही आदर नहीं हो रहा है। उन्हें ऐसे जीवन की उम्मीद नहीं थी। वो अपने पुत्र को कभी कभार देखते थे और उन्होंने कोई नए मित्र नहीं बनाए थे। वे अकेलापन महसूस करने लगे और हर समय टेंशन में रहने लगे। वापस भारत लौटने का कोई विकल्प न था। उनका सारा धन अपने बेटे की सहायता करने में खर्च हो चुका था। इसके अलावा उन्हें अब पहले कभी इस बात का एहसास नहीं हुआ था कि Australia कितना महंगा है। दस वर्ष गुजर गए। उनके पोते पोती बड़े हो रहे थे, परंतु Prabha और संजय अपनी बढ़ती आयु और अपने बढ़ते हुए परिवार के साथ रहने का दबाव महसूस करने लगे। बीतते समय के साथ Prabha कमजोर और बीमार हो गई। उनके फैमिली डॉक्टर ने उसकी स्थिति समझी और कुछ इंफॉर्मेशन दी जो उनकी सहायता कर सकती थी। उन्होंने Home at Last ऑर्गेनाइजेशन को फोन किया। जिस व्यक्ति से उन्होंने बात की उसने उन्हें रिलैक्स महसूस कराया और कहा कि वे सोशल एकोमोडेशन ढूंढने में उनकी सहायता कर सकता है। इसके पहले संजय और Prabha ने इस बारे में कभी नहीं सुना था। कुछ जगहों को देखने के बाद संजय और Prabha ने एक अपार्टमेंट ढूंढ लिया जो उनके लिए बिल्कुल अप्रोप्रिएट था। अपना स्वयं का घर पा बहुत बड़ा अंतर आया और वे अपने को अधिक कैपेबल और इंडिपेंडेंट महसूस करने लगे। और सबसे अच्छी बात तो ये हुई कि वे अपने बेटे के साथ उनके फैमिली रिलेशंस फिर से ठीक हो गए।